Hello everyone, this is Ankit, welcome back to our channel. इस वीडियो में करेंगे आपके Indian Navy Tradesman Mate भर्ती के लिए जनरल अवेयरनेस के पूरे 25 क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट। टारगेट भी इस वीडियो में दे रहा हूँ आपको सही करने का, 25 आउट ऑफ 25, देखते हैं किसका सही होता है। लैंग्वेज हिंदी प्लस इंग्लिश है और इस वीडियो का क्विज टेस्ट भी होगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर रात 9 बजे। Indian Navy से रिलेटेड अपना टेलीग्राम चैनल पूरे भारत में सबसे बड़ा टेलीग्राम चैनल है, तो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया हुआ है या फिर लिंक काम नहीं करता तो आप टेलीग्राम पर सर्च करिए at the rate Ankit Singh thirty eight, अपना टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लीजिए। देखिए एग्जाम में आपके 5 से 6 करंट अफेयर आएंगे, तो आपको पूरे लास्ट 12 मंथ मतलब 2023 के 12 महीने की करंट अफेयर आनी चाहिए। मैं आपको 12 महीने से रिलेटेड कम से कम मोस्ट इंपॉर्टेंट 500 से 600 क्वेश्चन प्रोवाइड कर दूंगा, बाकी आप अपनी तरीके से भी तैयार करते रहिएगा। क्वेश्चंस भी प्रोवाइड कर दूंगा और उसकी पीडीएफ भी मैं आपको अपने ऐप पे प्रोवाइड कर दूंगा। इस वीडियो में 25 क्वेश्चन है, 20 क्वेश्चन आपके जनरल अवेयरनेस के हैं और 5 क्वेश्चन आपके करंट अफेयर के हैं और कंप्लीट ये प्रैक्टिस सेट है। टारगेट 25 आउट ऑफ 25 है। चलिए लगाते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? Where is the headquarter of the international court? Option है आपके पास Hague, Geneva, Rome, Bern. Right answer इसका ऑप्शन नंबर ए होगा। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का जो मुख्यालय है वो नीदरलैंड के हेग में स्थित है, option number A. Navy MR के जो कैंडिडेट है वो निगेटिव मार्किंग के साथ इस टेस्ट को लगाना और जो नेवी ट्रेड्समैन के स्टूडेंट्स हैं वो विदाउट निगेटिव मार्किंग लगाइए। सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित देशों में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? Which of the following countries is not a member of the country SAARC? Bharat, Pakistan, Bangladesh, Myanmar. Right answer बताइए। देखिए सार्क में टोटल जो सदस्य देश हैं वो 8 हैं। मैं पहले आठों के नाम आपको बता देता हूँ। पहला है आपका अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, अपना इंडिया, मालदीव्स, 5 हो गए। इसके अलावा आता है पाकिस्तान, इसके अलावा आता है नेपाल, 7 हो गए, एक बचा आपका श्रीलंका। तो ये 8 सदस्य देश हैं। अब ऑप्शन देखिए, भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश का नाम लिखा है मैंने, म्यांमार का नाम नहीं लिखा है, तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। सार्क का फुल फॉर्म एग्जाम में पूछा जाता है, South Asian Association for Regional Cooperation.
ये आपका सार्क का फुल फॉर्म होता है, जिसमें टोटल जो सदस्य देश हैं वो आठ हैं, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, पाकिस्तान, नेपाल और लंका। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कहाँ प्राचीन चट्टानें पाई जाती हैं? Where among the following are ancient rocks found. Option देखिए, बताइए, अरावली, हिमालय, शिवालिक, उपर्युक्त सभी। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए होगा, अरावली में प्राचीन चट्टानें पाई जाती हैं, ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोर्थ नंबर, भारत का सुदूर दक्षिण बिंदु कौन सा है? Which is the southern most point of India? Kanyakumari, Lakshadweep, Rameswaram या फिर ग्रेट निकोबार में स्थित इंदिरा पॉइंट। फोर्थ का right answer D number, Great Nicobar में स्थित इंदिरा पॉइंट जो है ये आपका भारत का सुदूर दक्षिण बिंदु है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? The first president of All India Trade Union was Lala Lajpat Rai, M N Joshi, Swami Sadanand, Bal Gangadhar Tilak. Right answer इसका ऑप्शन नंबर ए होगा, ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन के जो पहले अध्यक्ष थे वो थे Lala Lajpat Rai ji. All India Trade Union की स्थापना हुई थी 31 अक्टूबर 1920 ईस्वी में और इसके जो पहले अध्यक्ष थे वो थे लाला लाजपत राय जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिक्स्थ नंबर, स्वतंत्रता के बाद भारत ने अपनी पहली पंचवर्षीय योजना शुरू की। After independence India launched its first five year plan in, किस सन में लॉन्च करी थी? तिरपन में, इक्यावन में, बावन में या फिर 1950 में? स्वतंत्रता के बाद भारत ने अपनी पहली पंचवर्षीय योजना लॉन्च करी थी, लागू करी थी, शुरू करी थी, वो करी थी 1951 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेवेंथ नंबर क्वेश्चन, अकबर के शासनकाल में मुगल सेना का सेनापति कौन था? Who was the commander of the Mughal army during the reign of Akbar? Raja Man Singh, Todarmal, Bairam Khan, Fakir Azizuddin. चार ऑप्शन है। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी होगा। अकबर के शासनकाल के दौरान मुगल सेना का सेनापति बैरम खां था। एट्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, इनमें से दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाला पहला अफगान शासक कौन था? Who among these was the first Afghan ruler to sit on the throne of Delhi? Sikandar Lodi, शेरशाह, बहलोल लोदी या फिर इनमें से कोई नहीं। दिल्ली के सिंहासन पर बैठने वाला पहला अफगान शासक था बहलोल लोदी। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ? When did Vikram Samvat start? अड़तीस ईसा पूर्व, सत्तावन ईसा पूर्व, अठहत्तर ईसा पूर्व, सत्तासी ईसा पूर्व। Right answer option number B, सत्तावन ईसा पूर्व में विक्रम संवत प्रारंभ हुआ, B number. Tenth number question देखिए, ओजोन से रिलेटेड क्वेश्चन है कि ओजोन परत अवस्थित है, ozone layer is located in क्षोभ मंडल में, क्षोभ सीमा में, समताप मंडल में, प्रकाश मंडल में। Right answer option number C होगा। ओजोन परत स्थित है आपकी समताप मंडल में, इंग्लिश में स्ट्रेटोस्फीयर कहते हैं। देखिए ट्रेड्समैन मेट में ऑलमोस्ट दो लाख बानवे हज़ार फॉर्म भरे गए हैं। पोस्ट आपके पास है छः सौ दस इस बार। एज लिमिट रखी गई अठारह से तीस साल। कंपटीशन यहाँ से भी है और फॉर्म भर दिए गए तो वहाँ से भी है। अब अगर सिलेक्शन लेना है तो हर हाल में seventy two seventy five plus score आपको करके आना ही पड़ेगा। ये कैसे होगा जब आपके चारों सब्जेक्ट्स तैयार होंगे। हमने ट्रेड्समैन मेट का कंप्लीट बैच तैयार किया है हमारी ऐप पे, जो कि हमने लॉन्च कर दिया है। अगर आपने नहीं ज्वाइन किया तो जाके ज्वाइन करो। उसमें सभी सब्जेक्ट्स की chapter wise video class, chapter wise e book और बीस ऑनलाइन टेस्ट सीरीज उस बैच में है। अगर आपके बेसिक्स तैयार हैं तो कोई दिक्कत नहीं, आपको बैच ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है। ये ट्रेड्समैन मेट की बुक है, उसका ये पीडीएफ हमने आपको प्रोवाइड किया है। इसमें आपकी रीजनिंग, मैथ, इंग्लिश और जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन है चारों सब्जेक्ट से, और हर एक क्वेश्चन का डिटेल में सॉल्यूशन भी दिया हुआ है। ये ई बुक हिंदी के साथ साथ इंग्लिश लैंग्वेज में भी है चारों सब्जेक्ट्स की। तो इस ई बुक को भी आप अगर तैयार कर लोगे तो काफ़ी ज़्यादा स्कोर आपका बूस्ट हो जाएगा। अब देखिए इस ई बुक को डाउनलोड करने के लिए हमारी ऐप है अंकित ऐप, नया ऐप बनवाया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ, डाउनलोड कर लो। इस ई बुक वाले सेक्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको ई बुक मिल जाएगी। जिस कोर्स की मैं बात कर रहा हूँ ये कोर्स वाला सेक्शन है, यहाँ पे कोर्स मिलेगा। सबसे इंपॉर्टेंट है टेस्ट लगाना, तो मैं आपको अभी बीस ऑनलाइन टेस्ट प्रोवाइड करने वाला हूँ जो कि आपके ट्रेड्समैन मेट के लिए हैं। अगर एग्जाम थोड़ा सा लेट होता है, टाइम मिलता है, तो इसमें दस और ऐड करके तीस टेस्ट प्रोवाइड कर दूंगा, क्योंकि जितना ज़्यादा टेस्ट लगाएंगे, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, उतना ही बेहतर आप एग्जाम में स्कोर कर पाएंगे। एलेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, भाषा के आधार पर राज्यों के गठन हेतु राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना ये कब की गई थी? When was the state reorganisation commission established for the formation of states on the basis of language? अठारह सौ छप्पन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ सत्तावन या फिर उन्नीस सौ साठ। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी होगा। सन उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में भाषा के आधार पर राज्यों के गठन हेतु राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना की गई थी नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में।
ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, पंचायतों के निर्वाचन में चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? What should be the minimum age of a candidate to contest in panchayat elections? 21 वर्ष, 18 वर्ष, 25 वर्ष या फिर 30 वर्ष। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए होगा। कितनी उम्र होनी चाहिए? 21 साल की उम्र होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्टींथ नंबर क्वेश्चन, पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन तथा पुनर्निरीक्षण निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जाता है? The approval and review of the five year plan is done by which of the following? NITI Aayog के द्वारा, राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा, वित्त आयोग के द्वारा या फिर लोकसभा के द्वारा। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी होगा। पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन तथा पुनर्निरीक्षण ये किया जाता है राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा, इंग्लिश में नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल के द्वारा। तो option number B right answer होगा। फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, फ्रीडम एट मिडनाइट के लेखक कौन है? Who is the author of Freedom at Midnight? Jawaharlal Nehru तथा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, एमओ मथाई तथा फ्रैंक मोरेस, मैक्सिम गोर्की तथा दोस्तोवस्की, फ्रेंडस्की, लैरी कॉलिंस और डोमिनिक लेपियर। डी नंबर। थोड़ा सा इंग्लिश में यहाँ पे मिस टाइपिंग है, बट राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी है। फ्रीडम एट मिडनाइट के जो लेखक हैं वो हैं Larry Collins and Dominique Lapierre. D number right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, fifteenth number, War and Peace और अन्ना कैरिना दोनों एक ही अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त लेखक की कृतियां हैं, उस लेखक का नाम क्या है? Both War and Peace and Anna Karenina Karenina are the works of the same internationally renowned author. What is the name of that author? Option है Oliver Goldsmith, Svetlana, Louis Bromfield, Leo Tolstoy. War and Peace आपको पता है लियो टॉल्स्टॉय की है, तो, तो वॉर एंड पीस और अन्ना कैरिना भी ये आपकी लियो टॉल्स्टॉय की ही है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा इनपुट उपकरण है? Which of the following is an input device? Monitor, printer, mouse, plotter. एक क्वेश्चन कंप्यूटर से हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगा, दो से तीन क्वेश्चन आपके जनरल साइंस के आएंगे, पांच क्वेश्चन आपके करंट अफेयर से आएंगे। इसके अलावा जो बचा वो आपकी जनरल अवेयरनेस में आएगा। तो निम्नलिखित में से कौन सा इनपुट उपकरण है? माउस जो होता है इससे हम इनपुट प्रोवाइड करते हैं, तो option number C right answer होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवनटीन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर की सेकेंडरी मेमोरी है? Which of the following is the secondary memory of a computer? RAM, ROM, registers या फिर फ्लॉपी। सेकेंडरी कंप्यूटर की सेकेंडरी मेमोरी वो होती है फ्लॉपी, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एटीन्थ नंबर, वन अनुसंधान संस्थान ये कहाँ स्थित है? Where is the forest research institute located? Dehradun में, भोपाल में, लखनऊ में, दिल्ली में। राइट आंसर बताइए। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ही होगा वन अनुसंधान संस्थान ये आपका देहरादून में स्थित है। नाइनटीन्थ नंबर देखिए क्वेश्चन, खाद्य पदार्थों के संरक्षण हेतु निम्नांकित में से कौन सा प्रयुक्त होता है? Which of the following is used for preserving food items? Sodium carbonate, acetylene, benzoic अम्ल या फिर सोडियम क्लोराइड। राइट आंसर बताइए। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी होगा, बेंजोइक एसिड, बेंजोइक अम्ल, D C number. Twenty number question देखिए, कृष्ण छिद्र सिद्धांत, छिद्र सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। The black hole theory was propounded by C V Raman ने, एच जे भाभा ने, एस चंद्रशेखर ने या फिर हरगोविंद खुराना ने। कृष्ण छिद्र, कृष्ण छिद्र सिद्धांत को प्रतिपादित किया था एस चंद्रशेखर ने, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन देखिए, अब करंट अफेयर के पांच क्वेश्चन है। हाल ही में, हाल ही में किसे बत्तीसवें सरस्वती, सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है? Who has recently been honoured with the thirty two, thirty second Saraswati Samman? Jai Verma, Anjali Gautam, Meenakshi Rai या फिर शिवशंकरी। राइट आंसर बताइए। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी होगा। ये तमिल लेखिका हैं शिवशंकरी जी, जिनको हाल ही में बत्तीसवें सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है, तो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन देखिए, त्रिपुरा राज्य के नए राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए हैं? Who has been appointed as the new governor of Tripura state? Raghubar Das, Indrasena Reddy Nallu, Shiv Pratap Shukla, P Chidambaram. Twenty second का राइट आंसर बताइए। इंद्रसेना रेड्डी नल्लू, इनको त्रिपुरा के नए राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया है, तो बी नंबर राइट आंसर होगा। देखिए ट्वेंटी थर्ड नंबर क्वेश्चन है, दो हज़ार अट्ठाईस के अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक खेल कहाँ पर आयोजित होंगे? Where will be, where will the two thousand twenty eight international Olympic games be held? Tokyo में, रियो डी जेनेरियो में, न्यू दिल्ली में या फिर लॉस एंजलिस में? ट्वेंटी थर्ड का राइट आंसर बताइए। दो हज़ार अट्ठाईस के अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक खेल होंगे लॉस एंजलिस में, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, twenty fourth number question, Chandrayaan three का चंद्रमा लैंडर जिस स्थान पर उतरा उस पॉइंट को अब किसके नाम से जाना जाएगा? The point where Chandrayaan three moon lander landed will now be known as Chand Bindu, Shakti Sthal, moonlight या फिर शिव शक्ति के नाम से, बताइए। राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी होगा। जहां पे लैंडर लैंड हुआ उस जगह को अब शिव शक्ति के नाम से जाना जाएगा। ट्वेंटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, महिला हॉकी जूनियर एशिया कप 2023 का खिताब किस देश ने जीता है? Which country has won the title of women's hockey junior Asia cup 2023? दक्षिण कोरिया, उत्तरी कोरिया, भारत, मलेशिया। देखिए महिला हॉकी जूनियर एशिया कप 2023 का खिताब जीता है भारत देश ने, इंडिया ने। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ये थे आज की इस वीडियो के 25 क्वेश्चन, आपका ट्रेड्समैन मेट का प्रैक्टिस सेट। तो कैसी लगी ये वीडियो कमेंट करके बताइए। नेवी मार वाले जो कैंडिडेट्स हैं वो निगेटिव मार्किंग के साथ 25 में उनका क्या स्कोर आया बताइए, और जो ट्रेड्समैन मेट के कैंडिडेट है वो विदाउट निगेटिव मार्किंग के साथ आप बताइए कि आपका स्कोर क्या रहा। ट्रेड्समैन मेट में अगर आपको सच में सिलेक्शन लेना है तो हमने कंप्लीट बैच बनाया हुआ है, उस बैच को जाके आप 10 से 12 घंटे डेली अगर देंगे तो अभी भी टाइम है, आप उस बैच को आराम से तैयार करके एग्ज़ाम तक 70, 75 या 80 स्कोर तक रेडी हो सकते हैं। अगर आपके बेसिक्स तैयार हैं देन आप जो ई बुक मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ वो ई बुक लगा लीजिए। इसके बाद 20 टेस्ट प्रोवाइड करूँगा, उन 20 टेस्ट को लगा लेना। अगर एग्जाम में टाइम मिलता है तो उन्हीं 20 टेस्ट में 10 हम और, और ऐड कर देंगे अपनी ओर से, उसका कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लेंगे। तो 20 की जगह पे 30 टेस्ट आप लगा लोगे तो और ज़्यादा प्रैक्टिस हो जाएगी, है ना। तो ज्वाइन कर लेना जिसको ज्वाइन करना है, और जिसको ई बुक लेना है ई बुक ले लेना, और टेस्ट सीरीज हम 2 से 4 दिन में अभी प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। थोड़ा तैयारी करो, इसके बाद टेस्ट देते हैं, वरना 1-2 टेस्ट लगाओगे डीमोटिवेट हो जाओगे क्योंकि तैयारी नहीं है। थोड़ा तैयारी करो, बुक को तैयार करो, इसके बाद हम टेस्ट सीरीज प्रोवाइड करेंगे आपको। बाकी आप स्कोर बता देना, ये वीडियो कैसी लगी वो बता देना। हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye.